काजूल इन दिनों अपनी फिल्म देवी को लेकर खूप चर्चे में है जी हाँ, 13 मिनिट का ये शॉर्ट फिल्म देखकर आपकी आखे निश्चित रूप से नम हो जाएगी International Women's Day से पहले यूटूब पर रिलीज हुई ये फिल्म प्रियंका बेनर जी ने सादगी से इस फिल्म को डिरेक्ट किया है काजोल के अलावा इस फिल्म में नेहा धूपया, सुरुती हसन, शिवांगीर गुवंशी, नीना कुलकर्नी, संध्या मात्रे, रमा जोशी, मुकताबावे, रश्वनी, दायमा ने दमदार रोल प्ले किया है ये फिल्म नौ महिलाओं की कहानी है, जो अलग-अलग परिस्थितियों से निकल कर एक ऐसी जगह आप पहुचती है, जहां कोई उनका अपना नहीं है तेरा मिनिट में ये नौ महिलाओं ने अपना दर्द को रूबरू करवाईगी जो अपने टीस को आज भी नहीं भूला पाई, दर्वाजे की घंटी बचते ही, हर प्रिता के दर्द फिर से उखरती है और दर्वाजा खुलने के बाद जो सामने आता है, उसे देखकर हर कोई हका बक्का रह जाता है फिल्म की कहानी कुछ इस तरह है, एक कमरे में कई महिलाएं बैठी होती है, जो अलग-अलग जगा से होने के साथ साथ अलग-अलग वर्ग से भी है इन सब के साथ एक मुख बधी लड़की भी है, जो टीवी पर समाचार देखने के लिए शंगर्स कर रही है किसी बीच घर की डोर बेल बसती है, और घर में हलचल शुरू हो जाती है, बाहर कौन है ये जानने से पहले अंदर इस बात पर बहस शुरू हो गई की जो आएगा वो इस कमरे में कैसे रहेगा किसी बहस के दौरान हर महिला अपने साथ हुए गलत काम पर अपनी कहानी कहती है किसी के साथ 15 साल में गंदा काम हुआ, किसी के साथ 50 साल में लेकिन काजोल आखिर में दरवाजा ये कहते हुए खोलती है कि जो भी होगा, कमरे में वैसे ही एज़ेस्ट करेगा और जैसे ही घर के नए महमान को वो सभी देखते हैं उससे देखकर उनकी आखों में आसु आ जाता है तो कि घर का वो नया महमान एक 7-8 साल की बच्ची होती है दोस्तों अगर आपने भी फिल्म देवी देख ली है इस फिल्म पर आपकी क्या रहा है और इस फिल्म की कहानी आपको कैसी लगी कमेंट कर हमें बताए और भी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें गपशप्तो